नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे वन इस टू वन के रेशियो से धमाकेदार stock bonus अनाउंस किया है। दोस्तों वन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आपके इसमें इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज ए bonus मिलेगा, मतलब टोटल में आपके पास जितने भी स्टॉक्स होंगे वो सारे यहाँ पे डबल हो जाएंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की, इसी कंपनी की आपको पूरी डिटेल्स दूंगा। बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स, फाइनेंशियल्स और, और भी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स वगैरह और चीज़ों के बारे में, एंड साथ ही साथ मैं यहाँ पे एग्जिट और रिकॉर्ड डेट भी बताऊंगा इसी अनाउंसमेंट की। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी कभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूँ आपको कौन सा है ये स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus अनाउंस किया है वन इस टू वन के रेशियो से। दोस्तों स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसकी कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन मंथ में स्टॉक ने 25.5% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार हैं, बट लॉन्ग टर्म में स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए हैं। करंट स्टॉक प्राइस की बात करें तो 25.10 रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। बात करते हैं स्टॉक की परफॉर्मेंस की, तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो है 12.65 रुपीज़ का, एंड वहीं बात करें 52 वीक हाई की तो वो है 32.10 रुपीज़ का। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली अभी थोड़ा सा 52 वीक हाई की तरफ है, जो कि हमें बताता है कि स्टॉक, स्टॉक जो है अभी एक अपवर्ड्स मूवमेंट कर रहा है। चलिए बात करते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है इस कंपनी का वो 12 करोड़ का है। पीई रेशियो यहाँ पे 315.66 का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। पीबी रेशियो की बात करें तो 1.04 का, इंडस्ट्री पीई यहाँ पे हमें नहीं दिया हुआ है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.51 का है। आरओई की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा कम है, 0.16% का। ईपीएस यहाँ पे 0.08 का है। बुक वैल्यू स्टॉक का 23.97 रुपीज़ का एंड फेस वैल्यू 10 रुपीज़ का है। चलिए बात करते हैं अब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक। तो 2018 में जो रेवेन्यू था वो 11 करोड़ का था एंड उसके बाद 2020 तक बढ़ता रहा। 2020 में 20 करोड़ पे आ गया था एंड उसके बाद में 2021 में घट के 18 करोड़ पे आया एंड 2022 करंट ईयर में करंटली दोबारा से 20 करोड़ पे आ चुका है। अब बात करते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट यहाँ पे देखेंगे लॉन्ग टर्म में तो 2019 से लेकर 2022 तक डिक्रीज होता जा रहा है, जहाँ पे 2018 में प्रॉफिट था 0.81 करोड़ का, वहीं बढ़ के 2019 में 1 करोड़ पे आया एंड उसके बाद डिक्रीज हो होके 2022 में करंटली 0.02 करोड़ रह गया है। नेटवर्थ की बात करें इस कंपनी की तो 2018 में जो नेटवर्थ थी वो 10 करोड़ की थी एंड उसके बाद 2019 से अब तक 11 करोड़ पे ही रहे है, मतलब 11 करोड़ से ना ऊपर गई है ना कम। तो ऑल ओवर फाइनेंशियल्स की बात करूं और फंडामेंटल्स की भी बात करूं तो अच्छे नहीं है कंपनी के। चलिए अब देख लेते हैं एक नज़र शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। तो यहाँ पे जून 2021 के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करेंगे, देनों से कंपेयर करेंगे जून 2022 से। जून 2021 में प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 55.43% स्टेक था कंपनी में एंड रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में 44.57% का स्टेक था और किसी के पास भी यहाँ पे स्टेक नहीं था। वहीं से कंपेयर करें अब जून 2022 से तो प्रमोटर्स का स्टेक करंटली एक्जैक्टली सेम है 55.43% का एंड रिटेल इन्वेस्टर्स का भी स्टेक करंटली सेम है 44.57% का। तो बिल्कुल भी चेंजेस नहीं है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में। प्रमोटर्स ने ऑलमोस्ट 50% कंपनी यहाँ पे डाइल्यूट कर दी है, मतलब आधी से आधी कंपनी ऑलमोस्ट यहाँ पे कंपनी दे दी है, मतलब डाइल्यूट करके शेयर होल्डर्स को बांट दी है, रिटेल इन्वेस्टर्स को।
तो यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी मुझे रिस्की देखने को लग रहे हैं। बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की, तो कंपनी का नाम है Karya facilities and services limited. Company का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five four zero seven five six. And वहीं बात करें अगर हम कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने वन इस टू वन के रेशियो से stock bonus अनाउंस किया है। एंड अभी तक यहाँ पे कंपनी की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है एग्जिट और रिकॉर्ड डेट को लेके। वन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में जितने भी स्टॉक्स होंगे वो सारे डबल हो जाएंगे। अगर बाय चांस कंपनी की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आती है यहाँ पे एग्जिट और रिकॉर्ड डेट को लेके, तो यहाँ पे मैं स्क्रीन के ऊपर मैं डाल दूंगा, आप देख पाएंगे। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, because FinoMedia के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.